रेवेन्यू डिपार्टमेंट से रिटायर किए हैं।
अच्छा, आप भी Revenue डिपार्टमेंट में।
हाँ। मैं रिटायरमेंट 2008 में हुआ है, इसलिए शिक्षित करना मेरा धर्म था, इसलिए अब, अब, अब।
आप देख सकते हैं कि दादाजी थोड़ा भावुक हो गए हैं क्योंकि ये बड़ा पल है इनके लिए। जिस विभाग से रिटायर हुए हैं आज उसी विभाग में जो इनकी पोती हैं वो ऑफिसर बनी है।
लगता है जो ऑर्डिनरी लोग हैं, जो जिन्होंने यूपीएससी नहीं दिया, इनफैक्ट मिडिल एज लोग, दादा पापा जैसे लोग, उन लोगों को लगता है कि they will ask कितनी सीढ़ियाँ चढ़ के आए हो, कितने बटन है। That is absolutely stupid, they are not going to ask questions like that.
BPSC 68वीं संयुक्त परीक्षा की topper Priyangi Mehta हमारे साथ मौजूद हैं, जो आपको अपने जर्नी के बारे में बताने वाली हैं। स्वागत है।
Ji sir, thank you.
कैसे शुरुआत हुई, आपने कब सोचा कि मुझे ये करना है?
मैं तो जब स्कूल में थी तभी मैंने सोचा था कि मुझे सिविल सर्विसेज में जाना है, तो उस टाइम लेकिन वो आइडिया बहुत जर्मिनेटिंग स्टेज में था। ग्रेजुअली जब मैं कॉलेज में गई तो वो धीरे धीरे स्ट्रेंथन हो गया और मैं फाइनली यहाँ हूँ।
आपने Revenue Officer बनने का जो सपना है वो क्यों देखा, वो क्यों चुना?
एग्जैक्टली सर, बहुत लोग ये पूछ रहे हैं कि आपने टॉप किया, स्टिल आपने Revenue Officer क्यों चुना। तो पहले तो मैं ये कहूँगी कि क्योंकि जो लेवल 9 के बाकी पोस्ट है उसके लिए मेरी जो एज है वो कम थी। I was not twenty two on one August two thousand twenty two, मैं 21 साल 6 महीने की थी, तो 8-10 पोस्ट के लिए तो मैं इनएलिजिबल हो गई। बाकी मेरे पास जो 7-8 पोस्ट बचे थे उसमें से Revenue Officer was my first choice. और पोस्ट में क्या रखा है, मतलब पोस्ट से क्या होता है, ये वो Revenue Officer तो मुझे काफ़ी पसंद था इसलिए मैंने लिया। तो जो लोग क्वेश्चन कर रहे हैं, पोस्ट इंसान को नहीं बनाता, इंसान उस पोस्ट को बनाता है। तो मैं कोशिश करूँगी कि एज अ Revenue Officer मैं इतनी ट्रांसफॉर्मेटिव चीज़ें लाऊं कि लोगों को रियलाइज़ हो कि उस पोस्ट में भी काफ़ी ज़्यादा, you know, you can do, you can bring changes through it.
आपके बारे में जानना चाहूँगा, आपके परिवार के बारे में जानना चाहूँगा, कहाँ से आप हैं, कैसे आपकी शुरुआत हुई, आप फैमिली में कौन कौन?
मेरे फैमिली में दादा दादी, अंकल आंटी, उनके 2 बच्चे, फिर मम्मी पापा, मेरी 2 बहनें हैं। हम अभी भी जॉइंट फैमिली हैं, हम साथ रहते हैं। मैं संदलपुर पटना की निवासी हूँ।
तो आपका मूल रूप यहीं से है या किसी गांव से भी पटना में?
नहीं नहीं, मेरे एंसेस्टर्स मतलब as long as I can remember वो पटना से ही हैं सारे।
कैसे तैयारी किया आपने इस सिविल सर्विसेज के एग्जाम की?
जैसे कि मैंने कहा कि मैंने कुछ स्पेसिफिकली नहीं कहा, बहुत लंबे वक्त से मुझे रीडिंग राइटिंग पढ़ना बहुत पसंद था। आई यूज़ टू रीड मैं योजना तो मैं Yojana is my favourite like मैं हमेशा उसको मैं कभी नहीं मिस करती, न्यूज़पेपर्स भी। तो ग्रेजुअली वो जो मेरा नॉलेज बेस है ना वो वो बनता गया। और जैसे कि सिक्सटी एट बी पी एस सी, तो मैंने एग्ज़ाम के पहले लोग क्या करते हैं कि ये क्वेश्चन ये क्वेश्चन राइट केस, मैंने कुछ नहीं किया, मैं जस्ट एकदम शांत दिमाग से एग्ज़ाम में गई, मैंने आराम से लिखा।
मेंस की तैयारी करने के लिए आपने कौन सा तकनीक अपनाया, कैसे तैयारी किया?
हाँ, मेंस की तैयारी जैसे कि जब आप टॉपिक किसी टॉपिक को पढ़ो तो पहले तो सोर्स सही देखो। हाँ, क्या होता है कि एकदम जैसे बीपीएससी की जो लोग तैयारी करते हैं उनकी आदत होती है कि बहुत ज़्यादा फैक्ट ओरिएंटेड चीज़ें, जैसे कि कोई ऑर्गेनाइजेशन है वो कब फाउंड हुआ, उसके कितने मेंबर्स है, that is not relevant. What is relevant is the what the organization is doing in the uh, in the contemporary situation, you know the relevance of the organization. So आप अपनी जो अटेंशन है उसको ऑब्जेक्टिव चीज़ों से डिस्क्रिप्टिव चीज़ों पे uh, लाओ और फिर आंसर राइटिंग जैसे लिख पढ़ो तो आप उसको लिख लो, लिख लोगे जितना लिखोगे। मैंने एक आई गेस कि जैसे मैं, मैं मेरे, मेरा पॉलिटिकल साइंस ऑप्शनल था तो मैंने एक थियोरी को लगभग मैंने मैं बार बार लिखती थी, हर तीसरे महीने मैं फिर से लिखती थी, मैं फिर से लिखती थी। तो एक टाइम ऐसा आया कि you know चीज़ें मेमोराइज हो गई मेरे दिमाग में, तो मैं तो आपको बार बार लिखना होगा, बार बार पढ़ना होगा।
ट्वेल्थ में भी आप topper रही हैं,
जी, मेरा स्टेट में सेकेंड रैंक था ह्यूमैनिटीज़ से अठारह में।
उसके बाद आपने क्या चुना?
उसके बाद मैं, मैं बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का ही पॉलिटिकल साइंस मैंने उससे ऑनर्स किया।
अब जब सिविल सर्विसेज में आप बीपीएससी के topper बन चुकी हैं, तो बाकी लोग जो तैयारी करने में हैं उनको क्या मैसेज देना चाहिए, कैसे तैयारी करें, क्या टिप्स देना चाहिए?
जैसे कि मैंने अभी बोला कि जो आप जो फैक्ट बेस्ड स्टडी है वो ना करें, सब्जेक्टिव में जाएं और कंटेंट के पीछे नहीं जाएं। जैसे लोगों को लगता है ये पढ़ लूँ वो पढ़ लूँ, मैं बताती हूँ मेरा content that was very minimal, but I I knew how to present it, you know. तो प्रेजेंट कैसे उसको करना, और सबसे बड़ी चीज़ मेंस में you have to be extraordinarily fast in your writing, क्योंकि टाइम नहीं होता। मतलब मैं बहुत फास्ट लिखती हूँ कंपेयर, मतलब एवरेज लोगों की कंपेरिजन मेरी हैंड राइटिंग काफ़ी फास्ट है, तो मैं लास्ट मोमेंट तक लिखती होती थी, तो you can imagine you know. तो आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करो, स्पीड पे काम करो, स्पीड पे एकदम काम करना पड़ेगा अगर आपको मेंस क्लियर करना है तो, अदरवाइज पेपर छूट जाएगा।
अगर स्पीड बढ़ाना है तो उसके लिए कैसे तैयारी करें?
स्पीड बढ़ाना है तो see answer writing is a skill, you know, that comes with practice. The more you practice the better it will get. तो आप प्रैक्टिस जितना प्रैक्टिस करोगे एक साल दो साल तो स्पीड तभी आएगी, बिना उसके तो बिना कोई रॉकेट साइंस है नहीं कि आपकी स्पीड आ जाएगी। तो
इंटरव्यू में आप उस पल को याद करिए और बताइए कि कौन-कौन सा वो सवाल पूछा गया था।
हाँ, तो पहले तो आ, सर ने जो पहला सवाल पूछा था वो पॉलिटिकल थियोरी से था कि लॉक और रूसो की की आइडियोलॉजी के बीच क्या डिफरेंस था, तो वो मैंने बताया। फिर उन्होंने पूछा हॉब्स के बारे में बताओ। उसके बाद फिर सर ने पूछा कि भारत और भूटान के रिश्ते कैसे हैं। फिर उन्होंने बोला कि चाइना हमारे पड़ोसी देशों में अप, अप, अपना फैलाव कर रहा है, तो इंडिया को क्या करना चाहिए। उसके बाद फिर चेयरमैन सर ने पूछा कि अगर आपको ऑप्शन दिया जाए टूरिज्म या इंडस्ट्री, पैसे कम है आपके पास और आप टूरिज्म सेक्रेटरी हो तो आप क्या डेवलप करोगे।
उसके बाद लास्ट में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की कोई पांच पाथ ब्रेकिंग कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, जैसे कि उनका वो जो नारी वंदन शक्ति अभी रिसेंटली जो वुमेन के लिए आया है रिजर्वेशन, वो उन्होंने स्पेसिफिकली मेंशन किया। Then the seventy third and seventy fourth constitutional amendment act. तो majority of the discussion was centred around political science. उन्होंने मेरा, मेरे से पॉलिटिकल साइंस बेस्ड ही हेवीली बेस्ड डिस्कशंस किए।
कुछ इस तरह का भी सवाल पूछा जाता है क्या कि आपके शर्ट में कितने बटन है, कितनी सीढ़ियाँ हैं?
नहीं नहीं, that is definitely stupid. In fact पता नहीं लोगों को लगता है, जो ऑर्डिनरी लोग हैं, जो जिन्होंने यूपीएससी नहीं दिया, इनफैक्ट मिडिल एज लोग, दादा पापा जैसे लोग, उन लोगों को लगता है कि दे विल आस्क कितनी सीढ़ियाँ चढ़ के आए हो, कितने बटन है। That is absolutely stupid. They are not going to ask questions like that. वो आपके सब्जेक्ट से क्वेश्चन करेंगे, बहुत स्ट्रेट क्वेश्चन करेंगे, और उनका मकसद ये नहीं होता है कि आपको कितना आता है। वो देखते हैं कि you know you can stay calm in that situation, क्योंकि उन्होंने लास्ट में मेरे को बोला कि जैसे अभी तुम शांत हो, बस यूपीएससी में ऐसे ही शांत रहना and you will make through it. So you have to remain calm even if you don't know the answer, just stay calm.
कोई सवाल जिसमें आप फंस गई थी, जवाब नहीं दे पाई,
नहीं, मैंने तो सारे सवालों के जवाब दे दिए थे।
तभी topper बनी।
जी।
तैयारी जब आप कर रही थी तो उनमें किन बातों का आप ध्यान रही थी, मॉक टेस्ट या बाकी चीज़ों पर कैसे तैयारी कर रही थी?
तैयारी जैसे मैंने बोला, मैं, अ, मैंने मॉक टेस्ट नहीं दिया। जब मैं खुद ही आंसर लिखती थी फिर मैं इवेल्युएट करती थी, जैसे कि ऑब्वियसली आपकी कंपटीशन आप, आप ही से होती है, तो मैं देखती थी कि मैंने जो पिछले आंसर्स लिखा इम्प्रूव हो रहे हैं कि नहीं, तो ग्रेजुअली इंप्रूव होते होते बस मैंने ज-, क्योंकि एग्ज़ाम आ गया उसके बाद तो आप कर नहीं सकते, तो मैं एग्ज़ाम में लिख के आई, फिर वो काफ़ी था मे बी, इसलिए।
Priyangi की माता जी भी हमारे साथ मौजूद हैं। कैसा लग रहा है माता जी, आपकी बेटी जो है वो topper बनी है?
अच्छा लगा। हाँ, बहुत खुशी हो रहा।
पिताजी से भी जानेंगे कैसा ये पल है। लोग कहते हैं कि बेटे जो होते हैं वो नाम रोशन करेंगे, यहाँ आपकी बेटियां जो हैं वो नाम रोशन करेंगी।
बहुत अच्छी बात है, समाज के लिए एक प्रेरणा है और जवाब है समाज के लिए, एक आईना है। दर लोग देखिए कि बेटी क्या कर सकती है बेटे की अपेक्षा, इसलिए बेटे की चाह में लोग बेटियों को नेगलेक्ट कर देते हैं, उनके लिए बड़ा सबक है ये। ये सोच के भी लोग आगे कुछ माइंड चेंज करें लड़की के प्रति।
दादाजी भी हमारे साथ मौजूद हैं। आपकी पोती जो है वो topper बनी है, ऑफिसर बन जाएंगी अब।
देखिए <clears throat> देखिए हम लोग एक इस शैक्षिक परिवार से हैं। हम रेवेन्यू डिपार्टमेंट से रिटायर किए हैं।
अच्छा, आप भी Revenue डिपार्टमेंट में।
हाँ। मैं रिटायरमेंट 2008 में हुआ है, इसलिए शिक्षित करना मेरा <coughs> धर्म था, इसलिए <coughs> अब अब अब।
आप देख सकते हैं कि दादाजी थोड़ा भावुक हो गए हैं क्योंकि ये बड़ा पल है इनके लिए। जिस पद से ये रिटायर हुए हैं, जिस विभाग से रि-, रिटायर हुए हैं, आज उसी विभाग में जो इनकी पोती हैं वो ऑफिसर बनी है। दादाजी काफ़ी भावुक हो गए हैं।
हाँ, वो इमोशनल है काफ़ी, वो काफ़ी इमोशनल है, वो हमेशा हो जाते हैं।
उन्होंने जिस आपसे ये आखिरी सवाल पूछना चाहूँगा कि आने वाले समय में आपकी क्या तैयारी है, कैसे तैयारी?
आने वाले समय में तो मैं इंटरव्यू की तैयारी कर रही हूँ, यूपीएससी के इंटरव्यू की, और मैंने सिक्सटी नाइन्थ का भी मेंस दिया है, तो अभी एक पेपर बाकी है, तो अभी मैं उसको डील कर लूँ, फिर आगे का सोचूंगी।
तो ये पटना की topper, बीपीएससी अड़सठवीं संयुक्त परीक्षा की topper Priyangi Mehta हैं, जिन्होंने अपने जर्नी के बारे में बताया। साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि अगर bpsc क्रैक करना है तो आपको स्पीड पर काफ़ी काम करना होगा। पटना से local18 के लिए सच्चिदानंद की ये रिपोर्ट।